अर्चना गौतम का अचानक हुआ मिड नाइट अविक्षन जी हाँ आपको बता दें कि बिग बॉस के घर से अब अर्चना गौतम के पीच मही शो छोड़ने को लेकर गैसी खबर सामने आ रही है जिसे सुनने के बाद आपके पैरों के नीचे से जमीन खिसक जाएगी क्योंक कि बिग बॉस ने अब अर्चना के खिलाफ अब तक का सबसे बड़ा फैसरा ले लिया है जैसा कि आप सब जानते हैं कि काफी दिनों से मिड वीक अविक्षन को लेकर खबर आ रही थी ऐसे में अब आपको उता दें कि अर्चना गौतम को लेकर मिड वीक अविक्षन से क्या है अर्चना के मिड नाइट वीक्षन की सारी की सारी सचाई चलिए आपको बताते हैं लेकिन इस से बहले चैनल पर नए हैं तो सबस्क्राइब कर लें साथ में घंटी के निशान को जरूर दबा दें आपको बता दें कि जैसा कि आप सब जानते हैं कि सलमान खान ने प लेकिन एक कंटेशन का मिड वीक अविक्षन भी हो सकता है ऐसे में आपको बता दें कि अब जिस तरह से अर्चना गौतम ने घर के अंदर शालीन भानोट और विकास के साथ जम कर लड़ाई की है उन पर करम पानी फैंकर जैसे जान लेवा हमला ही कर दिया हो इसी को लेकर अब कहा जा रहा है कि हो सकता है कि बिक बॉस ने अर्चना गौतम के खिलाफ अब तक का सबसे बड़ा फैसला ले लिया है क्योंकि अर्चना गौतम ने घर के अंदर काम ही असा किया है जब अर्चना गौतम की घर के अंदर लड़ाई हुई थी तब सही घर के कुछ सदस्य सीधे सीधे अर्चना गौतम को घर से बेगर होने की बिग बोस से गुहार लगाते हुए नजर आ रहे हैं जब अर्चना गौतम ने गरम पानी उड़ाया था तो वो गरम पानी शालीन भनोट, प्रियंका चोधरी और यहां तक की सुम्बुल टौकर खान के उपर भी गिरा था विकास के उपर तो गरम पानी गिरते गिरते बच गया था जिसके बाद खबनों की माने तो हर किसी कंटेशन ने सीधा सीधा अरचना को घर से बेगर करने की मांग बिग बॉस से कड़ डाली है और कहा है कि बिग बॉस अरचना घर के अंदर ऐसी हरकतें कर रही है जिससे किसी भी कंटेशन की जान भी जा सकती है इसी को लेकर अब खबनों की माने तो बिग बॉस ने इस इंसिडेंट के बाद अर्चना गौतम को सीधे सीधे कनफेशन रूम में बलाया है और कनफेशन रूम में बलाकर अर्चना को जम कर फटकार भी लगाई है और खाह है कि आपने घर के अंदर कुछ ऐसा किया है जैसा इससे पहले किसी भी सीजन में देखने को नहीं मिला है अर्चना गौतम को बिग बॉस ने इतनी फटकार लगाई है कि खबरों की माने तो हो सकता है कि बिग बॉस ने कहीं अर्चना गौतम को घर से बेगर नक कर दिया हो जैसा कि आप सब जानते हैं कि बिग बॉस के गर के अंदर इस अफ़ते मिड वीक अविक्शन होना था तो क्या इस अफ़ते आर्चना का मिड वीक अविक्शन हो गया है ये तो आने वाले समय में हमें पता चल ही जाएगा आपको क्या लगता है हमें कमेंट करें और बिग बॉस से जुड़ी हरेक लेटस न्यूज के लिए हमारे चैनल को जुरू सब्सक्राइब करें